Hello friends, welcome back to the channel. मैं Sandeep Kumar Soni आपका इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं और आज बात करेंगे एक्सपीरियंस कैंडिडेट के इंटरव्यू के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने अर्लियर वीडियो में आपको बताया था कि अगर आपको कोई कंपनी नहीं मिल रही तो आप कंपनी सर्च करिए, कोई भी कंपनी मिले ज्वाइन करिए और वहां से लर्निंग लीजिए। लर्निंग लेने के बाद आप अच्छी कंपनी में स्विच कर जाइए, मीन्स अपने आप को अपग्रेड करिए हायर पैकेज के साथ में। तो मैं उम्मीद करता हूँ बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स ऐसे होंगे, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने कंपनी ज्वाइन किया होगा, अब अपने आप को अपग्रेड करने को सोच रहे होंगे, या जो लोग फार्मा के अंदर almost six to two year, six month to two years का स्पेंड कर चुके हैं, टाइम एक्सपीरियंस ले चुके हैं और अपने आप को अपग्रेड करना चाहते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी में लेके जाना चाहते हैं अपने आप को <coughs> जिससे उनको हायर पैकेज मिल सके, तो वहाँ पे आपसे कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उसके ऊपर इस वीडियो में बात करेंगे। फ्रेंड्स, जब आप फ्रेशर होते हैं तो आपसे आपके सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मींस फार्माकोलॉजी थोड़े बहुत पूछी जाती है, बॉडी सिस्टम के बारे में पूछा जाता है। बट जब आप एक्सपीरियंस हो जाते हैं तो आपसे हमेशा आपके ब्रांड के बारे में पूछा जाता है। अभी आप जो भी जिस भी कंपनी, करंट कंपनी जो भी है आपकी, उसमें अगर आप जो भी आप पोर्टफोलियो हैंडल कर रहे हैं, सपोज that मैं बात करूं डायबिटिक की बात करूं तो आपको डायबिटीज़ के बारे में पता होना चाहिए। मेडिसिन तो पता होना ही चाहिए, बट डायबिटीज़ क्या होती है, डायबिटीज़ के बारे में आप पढ़ लीजिए। अगर कोई हमारे फ्रेंड कार्डियो सेगमेंट में काम कर रहे हैं तो उनको हार्ट फंक्शन के बारे में पता होना चाहिए, ब्लड के बारे में पता होना चाहिए, हार्ट के स्ट्रक्चर के बारे में पता होना चाहिए। कुछ हमारे फ्रेंड होंगे न्यूरो में काम कर रहे हो तो उनको न्यूरो सिस्टम, सीएनएस सिस्टम जो होता है उसके बारे में पता होना चाहिए। अगर कोई ऐसे रेस्पिरेटरी, जो भी जिस सेगमेंट में काम कर रहा है उस पर्टिकुलर सेगमेंट के बारे में डिटेल पता होना चाहिए, क्योंकि अब आप काम कर चुके हैं, आपको एक्सपीरियंस हो चुका है, तो आपको उस पर्टिकुलर पूरे बॉडी के बारे में आप पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब आप जिस टॉपिक पर जिस सेगमेंट में काम किया है उस सेगमेंट के बारे में समझ लिया आपका स्पेशलाइजेशन हो गया है। जो लोग डिवीजन वाइज काम किए हुए हैं उनका उस डिवीजन में स्पेशलाइजेशन हो गया है, तो आप समझ लीजिए आप उसके स्पेशलिस्ट हो गए हैं, आपको वो चीज़ें पता होनी चाहिए। फर्स्ट थिंग। कुछ हमारे फ्रेंड ऐसे होंगे जो <coughs> जनरल सेगमेंट में काम किए होंगे, जनरल प्रोडक्ट रेंज की हैंडल किए होंगे, तो उनको जनरल चीज़ें, बॉडी की सर्दी जुकाम बुखार क्यों होता है, कैसे होता है, जनरल चीज़ें पता होनी चाहिए। चलिए, ये तो हो गया कि जिस सेगमेंट में आपने काम किया हुआ उसके बारे में पता होना, ये तो पूछा जाएगा आपसे, हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। दूसरी बात आती है ब्रांड की। अब ज़्यादातर लोग गलती क्या करते हैं कि जिस कंपनी में इंटरव्यू देने जाते हैं उस कंपनी के ब्रांड को सर्च करते हैं, उस कंपनी के ब्रांड को सर्च करने के बाद उस ब्रांड की तैयारी शुरू कर देते हैं, उस ब्रांड की एमआरपी कितनी है, वो ब्रांड मीन्स उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कैसे है, ये सब चीज़ें पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, सर्च सर्च आउट करना शुरू कर देते हैं। तो फ्रेंड <coughs> कभी भी आपसे ना जिस कंपनी में आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं वो अपने कंपनी के ब्रांड के बारे में आपसे नहीं पूछेगा, क्योंकि आप उस कंपनी में नए हो ना, आपको कैसे मालूम उसके ब्रांड के बारे में। तो आपसे अगर जो क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे वो आपके ब्रांड के बारे में पुटअप किया जाएगा।
जिस ब्रांड को आप हैंडल कर रहे हैं, जिसकी डिटेलिंग डेली आप डॉक्टर चैम्बर में करते हैं, उस ब्रांड के बारे में आपसे क्वेश्चंस पुटअप किए जाएंगे। तो अभी क्या होगा, बहुत सारे लोगों का पोर्टफोलियो ऐसा होगा जिनमें 10 ब्रांड होंगे, 15 ब्रांड होंगे, 20 ब्रांड होंगे, कुछ लोग को ऐसे होंगे 50 या 100 ब्रांड भी होंगे। <coughs> सॉरी, मुझे खांसी थोड़ा बहुत ज़्यादा आ रही है तो <coughs> वीडियो में बार बार इंटरप्ट हो रहा है, उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। अभी क्या करना है, आपको सारे ब्रांड प्रिपेयर नहीं करने हैं, क्योंकि आप सारे ब्रांड प्रिपेयर कर भी नहीं पाएंगे इससे इतने शॉर्ट ड्यूरेशन के अंदर। अभी आपको सिर्फ तीन ब्रांड, तीन ब्रांड का आप नोट करिए, mechanism of action, price, competitor brand, competitor की कंपनी, कंपटीटर के एक्टिविटी जो मार्केट के अंदर कर रहे हैं, कंपटीटर ब्रांड की एमआरपी, इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। मीन्स अपने ब्रांड, अपने तीन ब्रांड का full detail A to Z सब कुछ जो मैंने आपको टॉपिक बताया, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, आपको अपने ब्रांड का, सिर्फ मैं तीन या चार ब्रांड की बात कर रहा हूँ, जो ब्रांड आपको अच्छा लगे, इससे कोई मतलब नहीं कौन सा ब्रांड, जो ब्रांड आपको अच्छा लगता हो, जिसके बारे में आप ज़्यादा जानते हैं, उसके बारे में और ज़्यादा जानिए। ऐसा मत सोचिए कि हमारे ब्रांड में ये टॉप लीडिंग ब्रांड है तो इसके बारे में बहुत डिटेल, नो। आप अगर आपके ब्रांड, आप कोई ब्रांड लीडर आपके <coughs> पोर्टफोलियो में है तो उसके बारे में तो पढ़िए पढ़िए, क्योंकि उसके बारे में आपके सामने वाले इंटरव्यूअर को भी पता होगा कि इस कंपनी, इन, इन सब साहब के कंपनी में जो है ये ब्रांड लीडर है, तो इसके बारे में इसको पता होना चाहिए। तो वो ब्रांड तो आप पढ़ो ही पढ़ो, बट इस, उस ब्रांड के अलावा दो या तीन ब्रांड आप बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर करो। क्या क्या प्रिपेयर करोगे, जैसा मैंने आपको बताया, ब्रांड, अपने ब्रांड का आपको एमआरपी पता होना चाहिए, पैकिंग पता होना चाहिए, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पता होना चाहिए, कैसे वो मेडिसिन एक्ट करती है, वो साल्ट कैसे एक्ट करता है हमारे बॉडी के अंदर, उसका इंडिकेशन पता होना चाहिए। डेली जो डिटेलिंग करते हैं, डिटेलिंग आपको विजुअल में जो दिया होता वो डिटेलिंग आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ कंपटीटर की ही इतनी सारी एक्टिविटी आपको पता होनी चाहिए, कंपटीटर की activity, MRP, competitor brand, competitor brand की कंपनी। तो ये इतना चीज़ आप ज़्यादातर नहीं तीन या चार ब्रांड का अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ, आपका किसी भी कंपनी के अंदर इंटरव्यू देने जाएंगे तो क्वालिफाई हो जाएगा। बस इतनी ही चीज़ें पूछी जाती हैं। जो ब्रांड आप बेच रहे हैं उसी ब्रांड से रिगार्डिंग क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे। इसके अलावा इधर उधर कोई हल्का फुल्का क्वेश्चन पूछ लिया कि डॉक्टर विजिट कैसे करते हैं, जो आप डेली प्रैक्टिस में आपकी चीज़ें रहेंगी वही चीज़ें पूछी जाएंगी, ठीक है। तो <coughs> तो उसका रिप्लाई आप इजीली दे सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड कोई क्वेश्चन नहीं पुटअप किया जाता है। चलिए, इसमें एक दूसरा सेगमेंट है। तो दूसरा सेगमेंट कौन सा है? दूसरा सेगमेंट है अबॉट, ल्यूपिन या इनके जैसी कुछ कंपनियां जहां पे ऑनलाइन टेस्ट होता है फ्रेंड। तो उस टेस्ट को क्वालिफाई करने के लिए आपको फार्माकोलॉजी पूरा पढ़ना पड़ेगा ब्रीफ में। कुछ कॉमन सेंस के क्वेश्चन वहाँ पे आते हैं, जिसको बोलते हैं रीजनिंग या एबिलिटी, रीजनिंग एबिलिटी के जो क्वेश्चन होते हैं वो वहाँ पूछा जाएगा। तो आप online simple simple reasoning ability के जो क्वेश्चन होते हैं उसका आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि <coughs> जैसे मैंने वीडियो <coughs> सॉरी बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है मुझको।
जैसे मैंने आपको फ्रेशर के इंटरव्यू में बताया कि टेन मैंगोज़ के साथ टू हम फ्री दे रहे हैं तो कितने परसेंट इसको में स्कीम हुआ, या सात मैंगोज़ के साथ हम तीन फ्री दे रहे हैं तो कितने परसेंट स्कीम हुआ, इस टाइप की। वन को टू से डिवाइड कर <coughs> सॉरी बहुत ज़्यादा खांसी होने की वजह से बोलने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है। सपोज करो वन को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आंसर आएगा, या कई बार ये रिलेशनशिप वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो पूछ लिए जाते हैं। ये इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं, बट इनकी संख्या बहुत ही कम होती है। ये ऑनलाइन पेपर के लिए मैं बता रहा हूँ, जो ऑनलाइन टेस्ट होता है कंपनी में, अबॉट है, ल्यूपिन में, इनमें ऑनलाइन टेस्ट आपको क्वालिफाई करना पड़ता है जाने के लिए, तो वहाँ इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कुछ मैथ के क्वेश्चन, मैथ वाले जो क्वेश्चन होंगे आपके, एक तो रीजनिंग वाले हो गए, एक मैथ वाले क्वेश्चन होंगे, सिक्स या सेवन्थ क्लास के स्टैंडर्ड का मैथ होता है उसके अंदर, क्योंकि मैंने एग्जाम ये खुद दिए हुए इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। सिक्स या सेवन क्लास के स्टैंडर्ड के मैथ होते हैं। ये एबट के मैंने पेपर दिया था तो मुझे अच्छी तरीके से याद है, वहाँ पे मतलब पूछा गया था ये सब चीज़, तो वही पेपर बार बार रिपीट होकर जाता रहता है। कुछ फार्माकोलॉजी क्वेश्चन, कुछ आपके ब्रांड से रिलेटेड। ऑनलाइन क्वेश्चन होगा तो आपके ब्रांड से क्वेश्चन नहीं आएगा, जनरल क्वेश्चन आएगा, क्योंकि वो, वो पूरा सेट सभी लोगों के लिए होता है, स्पेशली एक लोगों के लिए डिज़ाइन नहीं किया जाता, वो पेपर फिक्स होता है और सभी के लिए वो ऑनलाइन टेस्ट देना नेसेसरी होता है। तो <coughs> ये था छोटा सा छोटा सा टिप्स जो लोग अभी सिक्स मंथ्स या एक वन ईयर कंप्लीट कर चुके हैं फार्मा के अंदर और अपने आप को अपडेट करना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं और उनका किसी कहीं किसी जगह वैकेंसी पता चल गई है अच्छी कंपनी में और ज्वाइन करने का सोच रहे हैं, तो फ्रेंड बस इतना प्रिपेयर करके जाइए और अपना territory knowledge, doctor knowledge, chemist knowledge ये सब करके जाइए, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ हो जाएगा और मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ में है। Thanks for watching this video. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करता हूँ मैं।